कोरोना ची एक शेवट ची निकराची लड़ाई अपली सुरू है कोरोना विशेष्टा महाराष्ट्रा मदे प्रचंड मुठया प्रमालात वाड़तो है नविन स्ट्रेन अपले लक्षा देता है अधिक काल लोकाना दवाखेना त्राव लगता है कमी वड़ा मदे एकदम तब्बे डिटिरेरेट होते है अलि त्याच वई वैक्सीन चा माध्य मातन त्या कोरोना ला नहेमी करता घालोनाचा प्रेतन देखेल हाँ मोठया प्रमानात शुरू है अशाया सगया परिस्थिती मदे गेला वर्षे भरा मदे कोरोनाचा संकट अस्तना देखेल देशाचे पंतप्रदान मानानिया नरेंद्र मोधी जी यहनी एकिकड़े कोरोनाचा मुकाबलातर केलाच पड़ दुसरीकड़े आत्म निर्बर भारत है अभियान हाता मदे घ्योन कोरोनाचा संकट काड़ा मदे आमेरी संकटाला संधित रुपांतरीत करू शक्तो हे आपन दाखों दिल आले आपन बगितला सेल की इतक्या मोठया प्रमणात उद्ध्योग व्यापार व्योसाए अडचरनी ताला आस्तना तेला सर्व प्रकारची मदद करून आणि त्यातना पुना आपलिया जिडिपी ग्रोथ ला चालना देत लोका नास बाटत उतकी मागिल वर्षी आपन 25 ते 30 टक्के निगेटिव ग्रोथ मरे जाओ ते 8 टक्के अवर थाम्बोलो आणि या वर्षी अपन मोठ्या प्रमाणात डबल डिजिट ग्रोथ मरे जाओ अश्या प्रकारची अवस्ता या भारता मदे माननीय मोधी जिन्नी आण्डली मी 15 दिवसा पुर्वी मुंबय उन दिल्लिला चाल्लो ओदू अब विमाना मदे माजा शेजारी एक व्यक्ति वसला होता कोड प्रोटकॉल प्रमाणे मदली से ट्रिकामी होती आणि सकाजी बढ़े होती मी सवज विचार केला कि थोड़ी जपकी गया वी मनुद मी अगदे डोड़े बंद करनार ते वड़ा तो व्यक्ति मला से मनाला कि अगर आपके पास होंगे तो मैं आपसे बात करना चाहता हूं नहीं तो आप थोड़ा सो लीजिए उसके बाद मैं आपसे बात करूंगा मैं मुझाला नहीं सोना को इंपोर्टन नहीं आप बताईए मैं मैरे इंडस्ट्री है मैं यह रेफ्रिजेरेटर और बाकी सारी चीजों को जो छोटे कंपोनेंट रहते हैं वो कंपोनेंट में तैयार करता हूं मैं मैं आपको इसलिए मैं आपसे बात करना चाहता था कि आप हमारे धन्यवाद मोधीजी तक पहुचाईए मैं मतला बताईए क्या पहुचाना है मोधीजी तक क्यूं आप धन्यवाद देना चाहते हैं पर देखें कारोबार तो हमारा चलता था पर चायना से कॉंपेटिशन करनी पड़ती थी और उस कॉंपेटिशन में ग्रो होना बड़ा कठिन था उनके स्टेट स्टेट एंटरप्राइजेस सारे के सारे स्टेट फंडेड भी है और उनको अलग अलग प्रकार की सब्सिडिज मिलती है इसके करण हमारे यहां पर वो एक अनफेर कॉंपेटिशन करते थे और हम ग्रो नहीं हो पा रहे थे और मोधी जी ने आत्म निर्बर भारत की और हमको कहा कि इंपोर्ट सब्सिटूट तुरन तयार करो और यह भारत की ताकती हम लोगों ने इंपोर्ट सब्सिटूट तयार किया पिछले एक साल में मेरी पाच राज्यों में अलग-अलग फैक्टरिया बनी मेरा टर्नोर एक हजार करोड से बड़ा और आज तक्रीब कि आत्म निर्वर भारत का है यह चा यह चा पिक्षा बोलका उदारन यह दुसरा कुटला असू शकत नाए आणि मा त्यातना अनेक गोश्टी तेनी सांगितला कि विविदा इंडस्ट्रीला कसा फायदा जाला मैं यह मला देखिला अनेक गोश्टी महाईती नावत्या पण उद्ध्योगाच्या क्षेत्रात लासलया मुळे आणिमा कशा त्यातना एंसिलरीस डेवलप जालिया, कशा त्यातना लगूद्योग डेवलप जाला, आणि कशी त्यातना रोजगाराची निर्मिती जाली, या संदरबातल संपुर्ण चित्र हे माजा समोर जवास्तेनी उभकेला, त्यावे समोधी जीन चा आत्म दिरबर भ जाकशा ताली.